मावल और डिजनी प्लस की अपकमिंग टीवी सीरीज वांडर वीजन से लेटे काफी कमाल के प्रोजेक्ट रिलीज नहीं हो पाई जिसमें की बात करी जाए ब्लैक विडिवीड की तो वो भी कोविड की चक्कर में काफी ज़्यादा डिले हो गई पर कोई बात नहीं साल 2021 केοςि में 15 जन्वरी को रिलीज हो रही है वांडर वीजन अभी हाली में डिजनी प्लस ने इसके काफी सारे प्रोमो रिलीज करेंगे ज क्योंकि पहले जो खबर आ रही थी कि इसमें टोडल आपको 6 एपिसोड देखने को मिलेंगे पर अब ऐसा नहीं है। 15 जनवरी को ये रिलीज होगी और हर फ्राइडे को एक एपिसोड रिलीज करा जाएगा। यानि कि 15 जनवरी से लेके 5 मार्स तक आपकी ये टीवी सीरीज चलेगी। जो कि बहुत कमाल का और एक्साइडेट होने वाला है। अब आठ एपिसोड के साथ मुझे लग रहा है कि हर एपिसोड की रनिंग टाइविंग लगबग 30 से 40 मिनिट की तो होगी। तो गाइस मैं तो काफी साथ एक्साइडेड हूँ और इसमें डॉक्टर स्टेंग का मोस्ट इंपर्टन रोल है तो ये टीवी सीरीज और भी मज़ेदार हो जाती है क्योंकि मल्टी वर्स में अन्फूचर वांडा का और डॉक्टर स्टेंग का ही हाथ है। तो आप सब जानती हो अगर एक आप मार्वल टू फैन हो कि इन फीचर मार्वल फेस्पूर में क्या होगा मल्टी वर्स को लेके तो उसकी शुरुवात वांडा वीजन सी है और इसलिए आपको ये टीवी सीरीज दीखनी पड़ेगी और देन डिजनी प्लस पे अगर इसका लाइक आप में शेयर कुरों जो बन इस वीडियो को नहीं देखे हो या दोस्तों स्पाइडर मेंन के हाथ मारो ये पेर मारो पर ओर कुछ मत मानना बाबाई जा रहा हूं